किसने बताया आपको भारतिय जनता पार्टी के किसी सिर्ष नितृत ने बताया या NDA की कोई अधिकारिक प्रेस वारता हुई है या NDA के किसी सिर्ष नितृत ने इस तरह की कोई घोसना की है जो भी घोसना होगी बाते चल रही है बारता लगातार चल रही है और जब बारता चलती है तो समय लगता है और देख लीजेगा सारे सुखत परणाम होंगे एंडिये के सारे एलाइंस एक साथ आके आप लोगों के सामने सारी बाते जल्द ही साजा करेंगे नमस्कर देख आप से डिपोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ पूजा शर्मा एंडिये के भीतर सीट शेरिंग का फर्मूला तै हो गया है कहा जा रहा है कि हाजी पूर सीट को लेकर जो हो वहला हो रहा था वो हाजी पूर सीट आखिर का शिराख पासवान को मिल गए ज सवाल उठ रहे हैं सियासी गल्यारों में अब इन सारे सवालों का जवाब देते हुए नजर आए हैं परशुपती पारस के प्रवक्ता शरवन कुमार और कहते हुए नजर आए हैं कि अभी अधिकारी घोशना नहीं हुई है कि आखिरकार हाजी पूर सीट किसे मिलेगी ठोकते हुए नजर आ रहे हैं शरवन कुमार और कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कादेश होगा हम लोग वही करेंगे हम लोग पूरे मजबूती के साथ एंडिये के साथ हैं और एंडिये के साथ ही रहेंगे इसी के साथ साथ तमाम उद भारतिय जनता पार्टी के किसी सिर्ष नितृत ने बताया या NDA की कोई अधिकारिक प्रेस भारता हुई है या NDA के किसी सिर्ष नितृत ने इस तरह की कोई घोसना की है जो भी घोसना होगी बाते चल रही है बारता लगातार चल रही है और जब बारता चलती है तो समय लगत है और देख लिजेगा सारे सुखत प्रणाम होंगे एंडिये के सारे एलाइंस एक साथ आके आप लोगों के सामने सारी बाते जल्द ही साजा करेंगे और जल्द ही सीट सेरिंग की घोसना बिहार की कर दी जाएगी संसदिया बोट की बैठक हुई अभी संसदिया बोट की बैठक खतम हुई संसदिया बोट के सारे सदस्ते संसदिया बोट की बैठक में ये फैसला लिया गया कि राष्ट्रिय अध्यक्ष पस्पति कुमार पारश जी को अधिकरित किया जाता है कि आगे की जो पार्टी की रन सदिय बोर्ड ने राष्ट्रिय अध्यक्ष पस्पति पाराजी को अधिकरित कर दिया है और राष्ट्रिय अध्यक्ष भारतिय जंता पार्टी के सिर्ष नित्रुत के संपर्क में हैं हमारी पार्टी की वारता चल रही है और हम लोग प्रधान मंत्री के नित्रुत में एंड अभी नेता हैं, हम लोग NDA में रहेंगे, भारतीय जनता पार्टी का, आधरनीय प्रधान मंत्री मोदी जी का, आधरनीय गरी मंत्री अमिशा जी का, जेपी नडडा जी का, इन लोगों का जो फैसला होगा हमारी पार्टी को मानने होगा. अभी तो इस बात को जो होगा आपको सिगरी बता दिया जाएगा, अभी तो कोई फैसला हुआ नहीं है. है कि NDA एलाइंस में हम लोग हाजिपूर से चुनाओ पस्पति कुमार पारफ जी चुनाओ लरेंगे. आप से त्री सीटे मांग रहे हैं बिहार में? अभी भी आप लोग हाजिपूर पर दावा कर रहे हैं. बिल्कुल, तो हम पिचह कहाँ भाग रहे हैं? पिचह कहाँ भाग रहे हैं? भारतिय जन्ता पार्टी के साथ हमारी लगातार बारता चल रही है अभी कोई फाइनल फैसला नहीं हुआ है पस्पति कुमार पाराज जी के सब के साथ अच्छे रिष्टे हैं जितने भी एंडिये में लगातार बारता चल रही है सब के साथ अच्छे रिष्टे हैं और आधर निया प्रधान मंत्री जी के साथ अटूट रिष्टे हैं भारतिय जन्ता पार्टी के साथ अटूट रिष्टे हैं तो नितिश कुमार जी भी एंडिये में हैं उनके साथ भी रिष्टे हैं आप लोगों कभी साथ अच्छे फिर आप पहले भी कह दिया फिर आप घुमा फिर आप वहीं ला रहे हैं हमने कहा ना कि भारतिया जनता पार्टी का जो निर्ने होगा हमको शिकार देंगे इसकुमार से संब्सक्राइब बेबुनियाद बकवास कोई भी इस तरह की बाते चला रहा या बोल रहा है तो पूरी पबते इस बात को सर्य सक्किपारिश करते हैं इंडिया गटबंधन या किसी गटबंधन में जाने का कोई सब्सक्राइब में कोहें तरह का सवाल पूच रहे हैं राष्ट्रिय जो बिनास का प्रतीक है जिसने बिहार को गर्त में पहुचा दिया जिससे हम लोग लगातार लराई लर रहे हैं 4040 सीट एंडिये को जिताना है राष्ट निर्मान में जो यग और आहुती है उसमें हमारा योगदान देना है इसलिए आरजेडी के साथ जाने का सवाल कहा है एंडिये में हैं एंडिये में रहेंगे राष्ट्रिय लोग चुनसक्ति पार्टी के राष्ट्रे प्रवक्तर शवन कुमार को सुन रहे थे आप हाजीपूर सीट को लेकर एक पर फिर दावा ठोकते हुए नजर आएं तो वही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हाजीपूर सीट से हमारे नेता परशुपती पारस सी लरेंगे जो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आदिश देंगे उनके आदिश का पालन होगा और हम लोग पूरे मजबूती से एंडिये के साथ है इसी के साथ साथ तमाम उन्दों को लेकर क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे थे शरवन कुबार सुना आपने तो फिलहाल इस खबर में बसतना ही तमाम जानकारी के लिए बने रैसिरी पोस्त लाइफ के साथ इस वीडि को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद